Hello dear listeners, dear listeners, today we will take unit 9 subject and predicate. ठीक है, इस पूरी यूनिट में हम subject और प्रिडिकेट्स के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम ये करेंगे वर्कशीट वन, इसको करते हैं। तो जैसे हम इसको करेंगे आपको पता लग जाएगा कि subject क्या है और प्रिडिकेट्स क्या है। ठीक है, predicate और subject किसको बोलते हैं। यहाँ लिखा गया है रीड the followings. तो यहाँ पे एक सेंटेंस दिया गया है, उसे हमें पढ़ना है ध्यान से। तो अब देखिए, the monkeys the monkeys took away the basket full of fruits. Okay, now discuss with your friend and try to find out what the sentence is about. तो आपको डिस्कस करना है इस सेंटेंस के बारे में अपने फ्रेंड के साथ और जानना है कि ये सेंटेंस किसके बारे में बात कर रहा है। जब हम बात चल रही है the monkey took away the basket full of fruits, मैं अगर आपको ऐसे बोलूँ तो आपको पता लगना चाहिए कि मैं किसके बारे में बात कर रही हूँ, कि कौन लेके गया बास्केट को। ठीक है, तो हमें पता है मंकी, तो मंकीज लेके गए। तो हम पूरे सेंटेंस में किसके बारे में बात कर रहे हैं, मंकीज़ के बारे में। ठीक है, मंकीज़ के बारे में बात कर रहे हैं कि जो मंकीज़ थे वो है फ्रूट की जो है जो बास्केट थी उसको लेके चले गए। ठीक है, तो above sentence is about the monkey. तो अबव सेंटेंस जो है किसके बारे में बात कर रहा है, मंकीज़ के बारे में बात कर रहा है। Now let us divide the sentence into two. अब ऐसा करते हैं कि जो पूरा सेंटेंस था इसको दो पार्ट में हम डिवाइड कर देते हैं। जिसके बारे में बात कर रहे हैं उसको एक पार्ट में लेते हैं, बाकी दूसरे पार्ट में ले लेते हैं। जिसके बारे में हमने बात की, किसके बारे में बात हो रही थी पूरे सेंटेंस में, मंकीज़ के बारे में, हमने उसको हमने एक बॉक्स में डाल दिया। ठीक है, और जो बाकी वाला पार्ट है took away the basket full of fruits, उसको हमने सेकंड पार्ट में डाल दिया। ठीक है, now the first part tell us what who the sentence is about. तो जो फर्स्ट पार्ट है हमारा the monkey वाला सेंटेंस में, ठीक है सर, पूरा सेंटेंस उसमें जो फर्स्ट पार्ट है, तो फर्स्ट पार्ट क्या है, the monkeys है। तो ये ये यहाँ पर बोल रहे हैं कि tell us what and who the sentence is about. जो सेंटेंस है किसके बारे में है, फर्स्ट पार्ट हमें किस बता रहा है कि जो पूरा सेंटेंस है वो किसके बारे में, तो पूरा सेंटेंस हमें पता है कि मंकी के बारे में बता रहा है कि मंकी लेके गए थे। ठीक है, the monkeys. और जो सेकंड पार्ट है, the second part provide us more information. तो सेकंड पार्ट है हमें और इन्फॉर्मेशन दे रहा है मंकी के बारे में कि जो मंकी क्या लेके चले गए, बास्केट को लेके चले गए, हमें पूरी इन्फॉर्मेशन हो गई। अगर हम बोले the monkey और कुछ बोले ही ना तो कुछ पता ही नहीं लगेगा। लेकिन जो हमें the monkeys, बात मंकीज़ की हो रही है और साथ साथ हमें ये भी बता रहा है कि जो मंकीज़ क्या चीज़ लेके गए हैं। तो ये बोले the second part है provide us more information about the first part. First part के बारे में और इन्फॉर्मेशन दे रहा है कि जो मंकीज़ हैं, सेंटेंस के अंदर बता रहा है मंकीज़ फर्स्ट पार्ट। ठीक है, सेकंड पार्ट हमें फुल इन्फॉर्मेशन दे रहा है कि वो जो है जो फुल की जो फ्रूट्स की जो बास्केट थी उसको लेके चले गए। ठीक है, took away the basket full of fruits. Now Remember the part of sentence that tell us what the sentence is about is called the subject. अब ये बोल रहे हैं जो पार्ट है जो हमें बताता है कि हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, पूरे कोई भी सेंटेंस होगा उसके बारे में, जिसके बारे में भी हम बात कर रहे होंगे उसको हम क्या बोलते हैं, subject. समझ आ गई बात? बहुत ईजी है कि पूरे कोई भी सेंटेंस आपके पास आता है, ठीक है, अगर हमें उसमें हम किसके बारे में बात करें वो कोई भी हो सकता है, मंकी भी हो सकता है, ही और शी भी हो सकता है, किसी का नेम हो सकता है, एनिमल हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ये कोई थिंग हो सकता है। अगर हम उस थिंग के बारे में बात करें, किसी इंसान के बारे में बात कर रहे हैं या ही और शी के बारे में बात कर रहे हैं, जिसके बारे में भी हम बात करते हैं कि वो क्या होता है, वो subject होता है। जैसे कि पूरे सेंटेंस में मंकी के बारे में बात कर रहे हैं तो वो क्या है, subject है। पता लग गया आपको कि subject क्या होता है। नेक्स्ट है the part of the sentence that tell us more about the subject is called predicates. जो हमें और इन्फॉर्मेशन देता है उस फर्स्ट पार्ट के बारे में जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, वो सेकंड पार्ट को हम क्या बोलते हैं, प्रेडिकेट्स। ओके, वेरी इजी। बस आपको इतना याद रखना है कि एक सेंटेंस में एक पूरा फुल सेंटेंस होता है, उसके टू पार्ट होते हैं, ठीक है। एक सेंटेंस से टू पार्ट्स होते हैं, एक होता है subject और उसको दूसरे को बोलते हैं हम predicate, ठीक है। तो subject क्या है, जिसके बारे में हम बात कर रहे होते हैं सेंटेंस के अंदर, वो subject है। और जो इन्फॉर्मेशन देता है हमें और इन्फॉर्मेशन subject के बारे में, उसको हम क्या बोलते हैं, predicate. फाइन। नाउ यहाँ पे लिखा है एक्सरसाइज टू दी है, look at some more examples. अब कुछ और एग्जाम्पल्स देंगे, उसको ध्यान से देखना है। यहाँ पे जैसे लिखा हुआ है Sumit is reading an email, ठीक है। तो अब इसमें पता लग रहा है कि सुमित क्या है, subject है, क्योंकि हमें सुमित के बारे में पता लग रहा है ना कि सुमित क्या पढ़ रहा है, ठीक है ना। तो पूरे सेंटेंस में किसकी बात हो रही है, हम सुमित की बात कर रहे हैं कि सुमित जो है क्या पढ़ रहा है, ईमेल पढ़ रहा है। सुमित क्या हो गया, subject, और हमें पूरी इन्फॉर्मेशन दे रहा है second part is reading an email, वो क्या हो गया, predicate. तो tell us what the subject और सुमित is doing, ठीक है, कि क्या कर रहा है सुमित, सुमित क्या कर रहा है, हमें पता लग गया सेकंड पार्ट से कि is reading an email, तो वो क्या होगा हमारा predicate. और सेकंड है हमारे पास यहाँ पर और भी एग्जाम्पल्स हैं जो मैं बताती जा रही हूँ आपको, ठीक है। नाउ यहाँ पर जैसे दिया गया Neha has brought a book, तो हम पूरे सेंटेंस में किसकी बात कर रहे हैं, नेहा की, तो नेहा क्या हो गया, क्या है यहाँ पर, subject है, ठीक है। और सेकंड में हम ये कर रहे हैं प्रिडिकेट्स क्या कर रहा है, हैज़ ब्रॉट अ बुक, तो tell us what Neha has done. तो नेहा ने क्या किया, तो हमें पता लग रहा है सेंटेंस से यहाँ से कि पूरे सेंटेंस के बारे में कि नेहा ने क्या किया, तो और इन्फॉर्मेशन दे रहा है हमें, तो क्या हो गया? प्रेडिकेट्स। यहाँ पर से Karan and Rohan were playing tennis, तो कौन कर रहा है, कौन खेल रहा है? करण और रोहन। तो करण और रोहन, क्योंकि हम करण और रोहन, रोहन की बात कर रहे हैं पूरे सेंटेंस में, तो वो सब्जेक्ट है, और जो रेस्ट क्या है, जो हमें पूरी इन्फॉर्मेशन दे रहा है कि क्या खेल रहे हैं, वो क्या हो गया? प्रेडिकेट्स। वर प्लेइंग टेनिस, तो ये क्या है? प्रेडिकेट्स। नाउ नेक्स्ट है the beautiful flowers fill, filled, filled the air with its fragrance. तो हम किसकी बात कर रहे हैं पूरे सेंटेंस में? खूबसूरत फ्लावर की बात करें, ब्यूटीफुल फ्लावर की बात करें, तो ये क्या सब्जेक्ट है, और जो बाकी इन्फॉर्मेशन दे रहा है हमारे किससे भरा हुआ है? फ्रेगनेंस से भरा हुआ है। कौन भरा हुआ है? फुल ऑफ किससे है वो? फ्रेगनेंस से। क्या चीज़ है? तो फ्लावर्स है ना, तो हमें इन्फॉर्मेशन किसके बारे में दे रहा है? द ब्यूटीफुल फ्लावर के बारे में, तो वो क्या हो गया? सेकंड पार्ट predicate हो गया। नाउ नेक्स्ट है हमारे do the elephant have any teeth. तो अब क्या है, ध्यान देना है यहाँ पर, क्योंकि अब पूरे सेंटेंस में बीच में भी आ रहा है। ओके, आप देखोगे फर्स्ट में ही आ रहा है तो फर्स्ट वाला हो गया, पर कई बार सब्जेक्ट्स है बीच में भी आते हैं। अब do the elephant have any teeth, तो हमें पता लग रहा है यहाँ पर कि हम किसके बारे में बात करें, एलिफेंट के बारे में बात करें। तो यहाँ पर क्या हो गया, द एलिफेंट्स क्या है, सब्जेक्ट है, हैव एनी टीथ क्या है, मैं बता रहा है, है कि नहीं है, डू हैव एनी टीथ, ठीक है, क्योंकि टीथ के बारे में बात चल रही है यहाँ पर, तो वो क्या हो गया, predicate. Subject क्या है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, the elephants have any teeth, वो क्या है, predicates. Now who broke the chair, तब यहाँ पर हु, ये कौन है हमें नहीं पता कौन है, किसी के बारे में हम बात कर रहे हैं, कौन, कोई भी हो सकता है, मैंने कहा तो कोई भी हो सकता है, तो हु क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया, ब्रोक द चेयर predicate. फिर आर यू रितु's ब्रदर, तो किसके बारे में पूछा जा रहा है, आर यू रितु ब्रदर, तो आर तो कनेक्टेड है किससे, रितु's ब्रदर के साथ, और यू क्योंकि यू की बात हो रही है, तुम्हारी बात हो रही है, तो मैंने कहा था जिसके बारे में हम बात करते हैं क्या होता है, सब्जेक्ट होता है, तो यू जिसके बारे में हम बात करें, तुमसे पूछ रहे हैं, तो यू क्या है, सब्जेक्ट है, और रितु's ब्रदर क्या है, predicate. तो hope you understand. Now I will take the next exercise, और उससे पहले एक बार यहाँ पे लिखा हुआ भी है, ऑल सेंटेंसेस, कोई भी सेंटेंस हो, चाहे वो क्वेश्चन हो या आपका, उम, स्टेटमेंट हो या कमांड हो, have a subject and predicate. तो कहते हैं चाहे वो क्वेश्चन हो, स्टेटमेंट हो या कमांड सेंटेंसेस हो, अभी हमने कमांड सेंटेंसेस की है पीछे, ठीक है, चाहे रिक्वेस्ट होती है, कमांड होती है, एडवाइस होती है, उनको कमांड सेंटेंसेस बोलते हैं। तो ये चाहे, अम, कोई भी हो सेंटेंस, ठीक है, उसमें क्या होता है, सब्जेक्ट और प्रेडिकेट्स होते ही होता है।
ठीक है, एक सेंटेंस के टू पार्ट्स होते हैं, एक होता है subject, दूसरा का होता है predicates. Now worksheet to से आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर divide the following into subject and predicates. अब हमें जो है ये पूरे सेंटेंस को डिवाइड करना है subject और predicate के बारे में, ठीक है। तो फर्स्ट दिया गया है I bought a book of fairy tale yesterday. तो पूरे I bought a book of fairy tale yesterday, इसमें आपको बताना है subject क्या है, कि बात किसके बारे में हो रही है, मैं अपने बारे में बात कर रही हूँ, ठीक है। तो मैं क्या हो गई यहाँ पर subject, उसको सर्कल कर देंगे और बाकी क्या हो जाएगा यहाँ पर पूरी इन्फॉर्मेशन किसके बारे में दे रहा है, मैंने क्या लिया, मैंने क्या खरीदा था, तो उसको जो पूरी इन्फॉर्मेशन दी जा रही है वो क्या हो गया हमारा predicate. तो उसको अंडरलाइन कर देंगे कि जो subject है उसको आपको सर्कल करना है, predicate को क्या करना है अंडरलाइन कर देना है। Now Cinderella have two step sister, तो हमें पता लगा कि सिंड्रेला की बात हो रही है, तो सिंड्रेला क्या है subject है, हम किसकी बात कर रहे हैं, हैड टू सिस्टर, ये क्या हो गया predicates. Then the two sisters were very cruel to her, तो पूरे सेंटेंस में किसकी बात हो रही है, टू सिस्टर्स की बात हो रही है, तो the two sisters क्या है हमारे पास subject है, और जो दूसरा जो हमें इन्फॉर्मेशन दे रहा है कि कैसी है वो, were very cruel to her, उसके लिए बहुत क्रूल थी, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास predicate. Now Snow White was a beautiful princess. अब पूरे सेंटेंस में किसकी बात कर रहे हैं, स्नो वाइट की बात करें तो स्नो वाइट क्या है यहाँ पर, यस it's a subject और रेस्ट पीछे हो गया वॉज अ ब्यूटीफुल प्रिंसेस, ये क्या है, हमें इन्फॉर्मेशन बता रहा है कि वो खूबसूरत थी स्नो वाइट, पूरी डिटेलिंग कर रहा है उसके बारे में, तो ये क्या हो गया predicates. Now she was very lovely, she was कौन, स्नो वाइट, ठीक है ना। शी किसी के बारे में बात करते हैं, मैंने कहा था किसी भी पर्सन के बारे में बात करते हैं तो वो होगा subject और वॉज वेरी लवली, ये हो गया हमारा predicates. Now her step mother wanted to kill her, तो यहाँ पूरे सेंटेंस में किसकी बात हो रही है, हर स्टेप मदर, यानी उसकी मदर की बात हो रही है, स्टेप मदर की, तो ये हो गया subject. बाकी क्या हो गया हमारे पास, wanted to kill her, information जरा मारना चाहती थी, तो हो गया predicates. Now Thumbelina could sleep inside a match box, किसके बारे में बात हो रही है, थम्बलीना के बात के बारे में बात हो रही है। पूरी इन्फॉर्मेशन कौन दे रहा है, पीछे का सेंटेंस हमें, ठीक है। ये भी हो गया हमारा predicates. Now Rapunzel was locked inside a castle, तो किसके बारे में बात हो रही है, रपुंजल के बारे में बात हो रही है, तो ये क्या हो गया subject, बाकी क्या हो गया हमारे पास predicates. Now she had beautiful golden hair, वो रपुंजल, ठीक है, तो रपुंजल के बारे में बात हो रही है कि उसके गोल्डन हेयर से, तो यहाँ पर और शी का यूज़ किया गया है, तो यहाँ पर शी हो गया subject and had beautiful golden hair the predicates. Next है हमारे पास all this pretty ladies in the fairy tales become happy at the end. तो किसके बारे में बात हो रही है यहाँ पूरे के पूरे में, all the prettiest lady in the fairy tale, जितनी भी प्रिटी लेडी है फेरी टेल्स की उनके बारे में बात हो रही है।
तो ये पूरा का यहाँ से यहाँ तक ऑल these pretties lady कहाँ किसमें थी? इन द फेरी टेल्स ठीक है तो ये सारा का सारा क्या हो गया हमारे पास? फेरी टेल की बात भी कर रहे हैं प्रिटी लेडी की बात भी कर रहे हैं तो ये subject है और become happy at the end ये क्या होगा? हमारा predicate ये subject है सॉरी subject है पूरा। All this pretty lady in the fairy tale is subject and become happy at the end ये क्या है? हमारा predicates. So dear student, that's all for the day. Hope you understand the concept of subject and predicate. Uh, tomorrow I will do the next exercise. Thank you and have a nice day.